नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एवं अन्य विद्रोह से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है देखेंगे और ये TGT, PGT, GIC और lt grade इन सभी परीक्षाओं में जो है बार-बार पूछे गए हैं। तो परीक्षा से पहले इन्हें एक बार आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, ये आपके जो है एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी है। आगे भी यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विप्लव यानी कि क्रांति से संबंधित निम्न घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहला दिया गया लखनऊ में विद्रोह, फिर है बहादुर शाह द्वारा विद्रोह को नाम मात्र के नेतृत्व का आश्वासन, और सी है कि मैनपुरी एटा में सैनिकों का विद्रोह, और डी है झांसी की रानी की मृत्यु। तो कूट के माध्यम से आपको बताना है कि कौन सा विकल्प सही होगा। तो सबसे पहले जो है आपको बता दें कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ये जो है दिया गया है घटना, तो उनका कालानुक्रम। तो सबसे पहले आपका हो जाएगा यहाँ पे कि ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को जो बहादुर शाह द्वारा विद्रोह को नाम मात्र के नेतृत्व का आश्वासन दिया गया, तो बी जो है सबसे पहले हो जाएगा। फिर है उसके बाद बाईस मई के दौरान जो है इटावा, मैनपुरी, एटा और इनमें जो है विद्रोह हुआ था, तो बी के बाद जो है सी होगा। उसके बाद जो है आपका तीस मई को लखनऊ में विद्रोह हुआ, यानी कि ये जो है आपका तीसरे पे आ जाएगा। और लास्ट में जो है झांसी की रानी की मृत्यु जो हुई थी वह जून अठारह सौ अंठावन में हुई थी, तो डी जो है सबसे लास्ट में हो जाएगा, यानी कि बी सी ए डी। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, आधुनिक भारतीय इतिहास के निम्नलिखित विद्वानों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान ग्रामीण विद्रोह पर काम नहीं किया है? तो चार ऑप्शन है, इसमें आपको बताना है कौन सा सही हो जाएगा। तो ये विकल्प यहाँ से हो जाएगा रजत कांतरे, प्रोफेसर रजत कांतरे। इन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में नौनमेषकारी विवेचनाओं को महत्व दिया है। उन्होंने आंदोलन के दौरान ग्रामीण विद्रोह पर कार्य न कर कलात्मक और साहित्यिक सृजनशीलता पर बल दिया तथा क्रांति के विविध स्वरूपों को प्रकट करने का प्रयास इनके द्वारा किया गया था। और तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने इस बात का विरोध किया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख कारणों में से एक कृषि समाज की बेचैनी थी? तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही होगा, रंजीत गुहा। रंजीत गुहा ये दक्षिण एशिया के प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। वर्तमान समय में ये सबाल्टर्न अध्ययन समूह में प्रभावशाली होने के कारण जो है ये काफ़ी चर्चित रहे हैं। इन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख कारणों में से एक कृषि समाज की बेचैनी का विरोध कर जनता द्वारा क्रांति में व्यापक स्तर पर भाग लेने का समर्थन किया और इसका समर्थन प्रसिद्ध राष्ट्रवादी इतिहासकार बी डी सावरकर भी करते हैं।
और चौथा क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की गदर के समय बैरकपुर में अंग्रेज कमांडिंग अफसर कौन था? तो वह था हैरसे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय बैरकपुर में अंग्रेज कमांडिंग अफसर हैरसे थे और बैरकपुर में ही मंगल पांडे नामक क्रांतिकारी ने जो है गाय और सुअर की चर्बी लगे कारतूस के प्रयोग के विरोध में अंग्रेज अफसर पर 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को गोलियां चलाई थी। पांचवा प्रश्न है, किस समकालीन ब्रिटिश सांसद ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? तो ये दिया गया था डिजराइली के द्वारा। ए ऑप्शन सही होगा। ब्रिटिश सांसद में बेंजामिन डिजराइली ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी और लॉर्ड कैनिंग ने जो है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय ये भारत के गवर्नर जनरल थे। छठवां प्रश्न है, किस ब्रिटिश प्रशासक या राजनीतिज्ञ ने पहली बार स्वीकार किया कि अठारह सौ सत्तावन एक राष्ट्रीय विद्रोह था? तो डिजरा डिजराइली ने जो है स्वीकार किया था। अभी आपको बताया गया है कि बेंजामिन डिजराइली ने जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दिया था। और सातवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता जिन्हें पकड़ा गया वह फांसी पर चढ़ा दिया गया था, तो वे थे तात्या टोपे। ये ऑप्शन सही होगा। तात्या टोपे को उनके एक विश्वसनीय मित्र मान सिंह ने धोखा देकर उस समय पकड़वा दिया जब वे पारो के जंगलों में अपने कैंप में शयन कर रहे थे। यहाँ से उन्हें पकड़कर शिवपुरी लाया गया और सैनिक अदालत में जो है अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी की सज़ा दे दी गई थी। आठवां प्रश्न है, अंतिम मुगल शासक कौन था? तो आप सबको पता होगा बहादुर शाह द्वितीय। अंतिम मुगल सम्राट जो है बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर था। वह अंग्रेजों का पेंशन भोगी और दिल्ली के लाल किले में शाही संस्थान का प्रमुख था और शाही खिताब का उपभोग नाम मात्र के लिए करता था और अठारह सौ बासठ में जो है इसकी मृत्यु हो गई थी। नौवां प्रश्न है, मंगल पांडे एक सिपाही था, तो वह चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का। मंगल पांडे ये चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का एक जो है सिपाही थे और 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में सैनिकों ने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया और एक सैनिक मंगल पांडे ने अपने अधिकारी लेफ्टिनेंट बाग और लेफ्टिनेंट जनरल ह्यूसन की हत्या कर दी थी और अंग्रेजों द्वारा जो है चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री रेजिमेंट भंग कर दी गई और अपराधियों को जो है दंड दिया था। दसवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में सक्रिय हुए मंगल पांडे किस नेटिव इन्फेंट्री के थे?
तो अभी बताया गया आपको जो है यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, चौंतीसवीं। और ग्यारहवां क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में अवध का चीफ कमिश्नर कौन था? तो थे जेम्स आउट्रेम। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अठारह सौ सत्तावन में अवध का चीफ कमिश्नर जेम्स आउट्रेम था और आउट्रेम की रिपोर्ट के आधार पर कुशासन के आरोपों के तहत डलहौजी द्वारा अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अंग्रेजी राज्य के अधीन जो है अवध का विलय कर लिया गया था। और बारहवां प्रश्न है आपका कि कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था किसने? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, नाना साहब ने। कानपुर में विद्रोह का नेतृत्व अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब के द्वारा किया गया और इनका वास्तविक नाम था धोंधू पंत। और कानपुर अंग्रेजों के हाथ से ये पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को वह निकल गया था। नाना साहब के मुख्य सहयोगी तात्या टोपे थे, जिनका असली नाम था रामचंद्र पांडुरंग। तो प्रश्न पूछा जाता है कि तात्या टोपे का असली नाम क्या था? तो रामचंद्र पांडुरंग था उनका असली नाम। और कानपुर छावनी के जनरल सर ह्यू डील व्हीलर की जो है हत्या वह सत्ती चौरा नामक स्थान पर कर दी गई थी। और कैंपबेल के अधीन जो है अंग्रेजी सेना ने वह 16 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन तक कानपुर को जो है विद्रोहियों से मुक्त करा दिया था। तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन सही होगा। और तेरहवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में गदर के समय कानपुर में अंग्रेज कमांडिंग अफसर कौन था? तो वह था सर ह्यूज व्हीलर। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे आपको ऊपर जो है अभी बताया गया है कि कानपुर, कानपुर में जो है अंग्रेज कमांडिंग अफसर जो था वह कानपुर छावनी के जनरल सर ह्यू व्हीलर थे और इनकी हत्या जो है सत्ती चौरा नामक स्थान पर किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? यहाँ पे ये ऑप्शन सही होगा, पामर्स्टन। जिस समय जो है भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, ब्रिटेन में जो है विस्काउंट पामर्स्टन ब्रिटेन का जो है प्रधानमंत्री था। उसका कार्यकाल जो था अठारह सौ पचपन से अठारह सौ अंठावन तक जो है इनका कार्यकाल था। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो यह मेरठ से जो है शुरू हुआ था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ ये 10 मई को मेरठ से हुआ था और यहाँ की तीसरी कैवेलरी रेजिमेंट के सैनिकों ने चर्बीयुक्त कारतूसों को छूने से इनकार कर दिया तथा खुलेआम बगावत कर दी, अपने अधिकारियों पर गोली चलाई तथा अपने साथियों को मुक्त करवा कर वे, वे लोग जो है दिल्ली की ओर चल पड़े। और जनरल हेविट के पास करीब 2200 यूरोपीय सैनिक थे, परंतु उसने इस तूफान को रोकने का जो है कोई प्रयास नहीं किया और विद्रोहियों ने 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर अधिकार कर लिया। और लेफ्टिनेंट बिलोबी ने, जो कि दिल्ली के शस्त्रागार का कार्यवाहक था, कुछ प्रतिरोध किया, परंतु वह भी पराजित हुआ। और मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय को भारत का सम्राट घोषित किया गया। और दिल्ली के में जो है विद्रोह की सफलता ने उत्तर और मध्य भारत के कई भागों में सनसनी फैला दी अवध हो गया, रुहेलखंड, पश्चिम बिहार तथा उत्तर पश्चिम प्रांतों के अनेक अन्य नगरों में भी धीरे धीरे विद्रोह फैल गया। तो शुरू ये आपका 10 मई अठारह सौ सत्तावन में मेरठ से हुआ था। सोलहवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक कौन था? तो वह था बहादुर शाह जफर। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह प्रारंभ हुआ था, ये आप देख सकते हैं कई बार पूछा गया, तो मेरठ से प्रारंभ हुआ था। फिर अगला जो क्वेश्चन है अब आपका, अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ कहाँ से हुआ? तो सेम क्वेश्चन है आपका, ये भी जो है मेरठ से हुआ। और अगला जो क्वेश्चन है, सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की प्रथम चिंगारी भड़की थी, तो ये आपका मेरठ से जो है शुरू हुआ था 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डी ऑप्शन, इलाहाबाद में जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो नेतृत्व जिन्होंने किया था कुंवर सिंह दिया गया है, गलत है। इलाहाबाद से जो है मौलवी लियाकत अली ने जो है विद्रोह का नेतृत्व जो है इन्होंने किया था। और कानपुर से नाना साहब थे, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, ग्वालियर से तात्या टोपे थे। बाकी सभी सुमेलित है, डी ऑप्शन यहाँ सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह का बरेली में निम्नलिखित में से किसने नेतृत्व किया था? तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा, खान बहादुर खान ने जो है बरेली से नेतृत्व किया था इन्होंने। और दिल्ली से जो है पूछा जाता है, ये याद रखिएगा बहादुर शाह जफर थे और बख्त खां थे। उसके बाद लखनऊ से बेगम हजरत महल थी, झांसी से आपको बताया जा चुका है रानी लक्ष्मीबाई, जगदीशपुर बिहार में जो पड़ता है वहाँ से कुंवर सिंह थे और इलाहाबाद से जो है लियाकत अली, इन्होंने जो है विद्रोह का नेतृत्व किया था। फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्लाह थे और बरेली से तो आपको बता ही दिया गया है खान बहादुर खान थे। अगला जो प्रश्न है अब देखते हैं कि निम्न में से कौन सा कथन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की प्रकृति और स्वरूप पर अधिक तर्कसंगत ढंग से प्रकाश डालता है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हुआ कि यह एक राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया युद्ध था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह की प्रकृति को लेकर विद्वानों में अनेक तरह के जो है वह मतभेद हैं। अधिकांशतः भारतीय इतिहासकार जो है इसे राष्ट्रीय आंदोलन स्वीकार करते हैं जो भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया, जबकि अंग्रेज इतिहासकार ने इसे सिपाही विद्रोह, सामंतवादी जो है प्रतिक्रिया, हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र, इन सभी की जो है संज्ञा देते हैं। तो यहाँ बी ऑप्शन सही होगा। तेईसवां प्रश्न है, वह स्थान जहाँ पर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को मौलवियों और पंडितों द्वारा समान रूप से बढ़ावा दिया गया था।
तो वह था बिहार, बी ऑप्शन सही होगा। विद्रोह का जो है सहसा तथा समय से पूर्व विस्फोट हो जाने के कारण जो है यह अखिल भारतीय आंदोलन का रूप धारण नहीं कर सका और भारत के कुछ ही भागों में यह विद्रोह सीमित रहा और अधिकांश क्षेत्रों में शांति बनी रही। बंगाल हो गया, पंजाब, कश्मीर, उड़ीसा एवं दक्षिण भारत में यह क्रांति फैल नहीं पाई थी, परंतु बिहार एवं अवध जैसे कुछ स्थानों पर सभी वर्गों द्वारा इसे समान रूप से बढ़ावा दिया गया था। और बिहार में जो है शाहाबाद, पटना और गया जिले में जो है विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे। पटना डिवीजन में पीर अली ने विद्रोह को भड़काने में मदद की और शाहाबाद जिले में जो है विद्रोह का नेतृत्व बाबू कुंवर सिंह ने किया था, जो कि जगदीशपुर से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जगदीशपुर से जो है बिहार के जगदीशपुर से किसने नेतृत्व किया था, तो बाबू कुंवर सिंह ने। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि इलाहाबाद प्रयाग में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो बताया जा चुका है मौलवी लियाकत अली ने। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के केंद्र और उनके नेताओं पर विचार कीजिए। तो आप देख सकते हैं सूची वन में दिया गया है नेतृत्व और सूची टू में विद्रोह के केंद्र दिए गए हैं। तो सबसे पहला है नाना साहब। तो नाना साहब जो है ये कानपुर से इन्होंने नेतृत्व किया था, ए का हो जाएगा दूसरा। फिर है नवाब हमीद अली खान, तो इन्होंने दिल्ली से जो है नेतृत्व किया था, बी का हो जाएगा पहला। और मौलवी अहमदुल्लाह, तो इन्होंने अवध फैजाबाद में जो है विद्रोह का नेतृत्व किए थे, सी का हो जाएगा तीसरा। और मनीराम दीवान, तो ये असम से जो है इन्होंने नेतृत्व किया था, डी का हो जाएगा चौथा। दो एक तीन चार, तो दो एक तीन चार आप देख सकते हैं ऑप्शन जो सही हो जाएगा सी ऑप्शन यहाँ सही है। अगला क्वेश्चन है कि इस मौलवी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जिहाद यानी कि धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी? तो ये थे अहमदुल्लाह, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। मौलवी अहमदुल्लाह शाह ने जो है फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपना नेतृत्व प्रदान किया और ये अंग्रेजों के सबसे कट्टर दुश्मन थे। वह मूलतः तमिलनाडु में अर्काट के रहने वाले थे, पर वह फैजाबाद में आकर बस गए थे। उन्होंने जो है भारत के विभिन्न धर्मानुयायियों का आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग काफिर अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें भारत से बाहर खदेड़ दो। इनके बारे में अंग्रेज ने कहा है कि अदम्य साहस के गुणों से परिपूर्ण और दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति तथा विद्रोहियों में सर्वोत्तम सैनिक हैं ये, और इनकी गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार ने करीब पचास हजार रुपये का इनाम भी रखा था। अगला जो क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद का प्रचार किसने किया? तो अभी बता, बताया जा चुका है मौलवी अहमदुल्लाह, ये ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। अट्ठाईसवां प्रश्न, अंग्रेजों के विरुद्ध खासी विद्रोह का नेतृत्व किया था किसने? तो ये थे उतिरोत सिंह, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
बंगाल के पूरब में मेघालय में जो है जयंतिया और गारो पहाड़ियों के बीच खासी लोग निवास करते थे और अंग्रेजों के शोषण के विरुद्ध तिरोत सिंह, जो कि इनको तीरथ सिंह के नाम से भी जाना जाता था, ये खासी विद्रोह का इन्होंने नेतृत्व किया और अठारह सौ उनतीस ईस्वी से लेकर के अठारह सौ तैंतीस ईस्वी तक यह संघर्ष चलता रहा। तीरथ सिंह के अतिरिक्त जो है बारमानिक और मुकुंद सिंह ने भी इस विद्रोह का नेतृत्व किया था। लेकिन यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं तिरोत सिंह या फिर जो है तीरथ सिंह भी ऑप्शन में रहेगा तो भी जो है आपका सही हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, सन्यासी विद्रोह किस काल का है? सन जरूर याद रखिएगा, कई बार ये पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ। सन्यासी विद्रोह ये आपका सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के मध्य हुआ था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपना, अपनी रचना आनंद मठ में इस विद्रोह का वर्णन किया है और वारेन हेस्टिंग्स एक लंबे अभियान के उपरांत ही इस विद्रोह को दबा पाने में सफल हुआ था। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों ने, तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बी ऑप्शन से हुआ कि राज्यों का विजय करना उन्होंने छोड़ दिया। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा थी और यह उद्घोषणा एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में लॉर्ड कैनिंग द्वारा उद्घोषित की गई और इसमें भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर भारत का शासन सीधे क्राउन के अधीन कर दिया गया और इस उद्घोषणा में भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक और जो लोगों के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, एक समान कानूनी सुरक्षा सबको जो है उपलब्ध कराना शामिल था और ये भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय और विलय की नीति का परित्याग कर दिया गया और सरकार ने राजाओं को गोद लेने की अनुमति प्रदान की, तथापि ये अन्य आश्वासन ब्रिटिश शासन द्वारा पूरे नहीं किए जा सके थे। लेकिन यहाँ बी ऑप्शन जो है सही होगा। अगला जो प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बेगम हजरत महल ने किस स्थान पर विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो इन्होंने जो बताया जा चुका है लखनऊ से विद्रोह का नेतृत्व की थी, ये बी विकल्प सही हो जाएगा। और लखनऊ जो कि अवध उस समय क्षेत्र कहा जाता था, में विद्रोह का प्रारंभ जो हुआ था वह चार जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ और विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया। उन्होंने अपने अल्पवयस्क बेटे जो है बिरजिस कादिर को नवाब घोषित किया तथा प्रशासन की बागडोर जो है अपने हाथ में ले ली। अंत में 31 मार्च अठारह सौ अंठावन को कैंपबेल ने गोरखा रेजिमेंट की सहायता से लखनऊ पर पुनः अधिकार कर लिया था। और अगला क्वेश्चन है, बाबू कुंवर सिंह ने अंग्रेजों के विरुद्ध अपनी अंतिम लड़ाई कब लड़ी?
तो इन्होंने अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी में, डी विकल्प सही हो जाएगा। ये अठारह सौ सत्तावन में जो है जगदीशपुर में विद्रोह की अगुवाई करने वाले कुंवर सिंह बिहार के आरा जिले से संबंधित थे। और जब उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया उस समय वे 80 वर्ष के थे और प्रकृति ने जो है उन्हें अदम्य शौर्य, वीरता और सेनानायक के आदर्श गुणों से मंडित किया था। इसी कारण उन्हें सही रूप में विद्रोह का विद्रोह के दौरान जो है बिहार का सिंह माना जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नायक कौन थे? अभी बताया जा चुका है, बाबू कुंवर सिंह। और अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जगदीशपुर में विद्रोहियों का नेतृत्व प्रदान किया गया था किसके द्वारा? सेम क्वेश्चन है, बाबू कुंवर सिंह के द्वारा जो है। और अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान धार्मिक नेताओं के असंतोष का निम्न में से कौन प्रमुख कारण था? तो यह था ईसाई धर्म प्रचारकों की बढ़ती गतिविधियाँ। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान धार्मिक नेताओं के असंतोष का प्रमुख कारण वह ईसाई धर्म प्रचारकों की बढ़ती गतिविधियां थीं। और 1813 ईस्वी में जब ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति दी गई तब से उनका प्रचार कार्य जो है बहुत बढ़ गया और शिक्षण संस्थाओं में भी ईसाई धर्म का प्रचार होने लगा। अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अकाल के समय अनेक व्यक्तियों को ईसाई बनाया गया और इन सब कारणों से धार्मिक नेताओं में जो है असंतोष फैल गया। तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला जो प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विषय में डॉक्टर आर सी मजूमदार के विचार की कटु आलोचना हुई है, जिनके विचारानुसार, तो ऑप्शन आप देख सकते हैं चार दिया गया है, तो सही जो हो जाएगा सी ऑप्शन की सामान्य जनता का अंग्रेजों के प्रति दृष्टिकोण सहानुभूतिपूर्ण था। और अगला जो प्रश्न है, बाबा रामचंद्र ने किसानों को संगठित किया था, तो अवध में, ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। 1919 के अंतिम दिनों में किसानों का जो है संगठित विद्रोह खुलकर सामने आया और अवध के प्रतापगढ़ जिले की एक जागीर में नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार एवं संगठित कार्रवाई की पहली घटना घटी और झिंगुरी सिंह और दुर्गपाल ने जो है इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लेकिन जल्दी ही आंदोलन में एक नया चेहरा उभरा, बाबा रामचंद्र, जिन्होंने जो है आंदोलन की बागडोर ही नहीं संभाली अपितु उसे और मजबूत एवं जुझारू बनाया। बाबा रामचंद्र ये महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार के थे और 1920 के मध्य में वे एक किसान नेता के रूप में उभरे तथा उन्होंने अवध के किसानों को संगठित करना शुरू किया और उनमें संगठन की अद्भुत क्षमता थी और 1920 में इनके प्रयासों से प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन भी हुआ। अगला क्वेश्चन है, बाबा रामचंद्र ने किसानों को संगठित किया था, सेम जो है क्वेश्चन है अवध में, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और निम्नलिखित में से कौन सा सेना नायक अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह दमन में शामिल नहीं था?
तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, नॉट. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेज सेना नायक नॉट शामिल नहीं था, जबकि कर्नल नील इलाहाबाद के विद्रोह दमन में और जनरल ह्यूरोज ये झांसी और ग्वालियर के विद्रोह दमन और हैवलाक ये लखनऊ के विद्रोह दमन में शामिल था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन से हुआ बिरजिस कादिर। आपको पहले भी बताए हैं कि लखनऊ में जो है विद्रोह का प्रारंभ जो हुआ था वह चार जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ और विद्रोह का नेतृत्व जो है बेगम हजरत महल ने किया था और उन्होंने जो है अपने अल्पवयस्क बेटे बिरजिस कादिर को नवाब घोषित किया था तथा प्रशासन की बागडोर जो है अपने हाथ में ले ली थी। और तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन आपका सही होगा बिरजिस कादिर। यदि ऑप्शन में रहता जो है कि लखनऊ में जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था तो बेगम हजरत महल, लेकिन उनके अल्पवयस्क बेटे थे बिरजिस कादिर। और बयालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय कृषक वर्ग का प्रथम आम विद्रोह कहा जा सकता है? तो यह बंगाल का नील विद्रोह, सी विकल्प से हो जाएगा। ये सन याद रखिएगा नील विद्रोह का अठारह सौ उनसठ साठ ईस्वी। बंगाल के नील विद्रोह को जो है भारतीय कृषक वर्ग का प्रथम आम विद्रोह कहा जा सकता है और ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल के नादिया जिले के गोविंदपुर गांव से प्रारंभ हुआ था। हालांकि इसके पूर्व जो है सन्यासी विद्रोह हुआ था, वह आपका सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ ईस्वी तक। तो सन्यासी विद्रोह का भी जो है ये समय याद रखिएगा सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ, और ये जो है ये आप याद रखिएगा यहाँ पे नील विद्रोह जो कि पूछा जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ठीक बाद कौन सा विद्रोह हुआ था, तो वह हुआ था नील विद्रोह। और संथाल विद्रोह ये भी आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ठीक पहले हुआ था, पूछा जाता है ये अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था संथाल विद्रोह। अगला जो प्रश्न है आपका, ब्रिटिश सेना में सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला सैनिक विद्रोह निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ हुआ था? तो यहाँ पे जो है आपका ए ऑप्शन से हो जाएगा वेल्लोर में। 1806 ईस्वी में वेल्लोर में कुछ भारतीय सैनिकों ने जो है अंग्रेजों द्वारा अपने सामाजिक धार्मिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप के कारण विद्रोह कर मैसूर के राजा का झंडा फहराया, परंतु सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में ही बक्सर के युद्ध के समय हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में लड़ रहे सेना के कुछ सिपाही विद्रोह कर मीर कासिम से मिल गए थे, लेकिन विकल्प में जो है बक्सर नहीं होने के कारण आपका वेल्लोर सही हो जाएगा। बक्सर का युद्ध याद रखिएगा सत्रह सौ चौंसठ में आपका हुआ था। अगला जो प्रश्न है, पागलपंथी विद्रोह वास्तव में किसका विद्रोह था?
तो यह था गारों का। बी विकल्प जो है यहाँ पे सही होगा आपका कि पागलपंथी विद्रोह ये मुख्यतः गारों का एक विद्रोह था और पागलपंथ एक अर्ध धार्मिक संप्रदाय था जिसे उत्तरी बंगाल के करम शाह ने चलाया था और करम शाह के पुत्र तथा उत्तराधिकारी टीपू धार्मिक तथा राजनैतिक उद्देश्यों से प्रेरित थे। उसने जमींदारों के द्वारा मुजारों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध आंदोलन किया और 1825 ईस्वी में टीपू ने शेरपुर पर अधिकार कर लिया तथा राजा बन बैठा। वह इतना शक्तिशाली हो गया कि स्वतंत्र सत्ता का प्रयोग करने लगा और प्रशासन को चलाने के लिए उसने एक न्यायाधीश, एक मजिस्ट्रेट और एक कलेक्टर भी नियुक्त किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विद्रोह को, किस विद्रोह का नेता बिरसा था? तो यहाँ पे सी ऑप्शन से हो जाएगा मुंडा विद्रोह। मुंडा विद्रोह के नेता बिरसा मुंडा को उलगुलान यानी कि महान हलचल और इनके विद्रोह को उलगुलन यानी कि महाविद्रोह के नाम से जाना गया। मुंडों की जो है पारंपरिक सामूहिक खेती वाली भूमि व्यवस्था यह खूंट कट्टी या जो है मुंडारी के जमींदारी या व्यक्तिगत भूस्वामित्व वाली भूमि व्यवस्था में परिवर्तित के विरुद्ध मुंडा विद्रोह की शुरुआत हुई, लेकिन कालांतर में बिरसा ने इसे धार्मिक राजनीतिक आंदोलन का रूप प्रदान किया। मुंडा आदिवासियों का विद्रोह 1899 से लेकर के 1900 के बीच हुआ और अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने आप को जो है भगवान का दूत घोषित किया और हजारों मुंडाओं का नेता बन गया। उसने कहा कि दीकू, दीकू उनको कहा था गैर आदिवासियों को, दीकू से जो है हमारी लड़ाई होगी और उनके खून से ज़मीन इस तरह लाल होगी जैसे लाल झंडा। तो यहाँ जो प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से किस विद्रोह का नेता बिरसा थे, तो वह मुंडा विद्रोह के। छियालीसवां क्वेश्चन है, दामन ए कोह से आशय है, तो यहाँ पे जो है आपका ये ऑप्शन से हो जाएगा संथाल बहुल क्षेत्र। दामन ए कोह से आशय संथाल बहुल क्षेत्र से है। इसके अंतर्गत बीरभूम, ढालभूम, सिंहभूम, मानभूम और बांकुड़ा के क्षेत्र जो है आते हैं। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। तो दोस्तों जो है ये था आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एवं अन्य विद्रोह से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि कई बार आप देख सकते हैं TGT, PGT, GIC और lt grade, NVS, KVS में पूछे गए सभी प्रश्न हैं। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, यदि आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और आसानी से एग्जाम को आप क्रैक कर सकते हैं। अनअकैडमी पर जो है यूपीपीएससी और UP triple S C mega offer चलाया जा रहा है, जिसमें आपको तीन महीने का अतिरिक्त जो है सब्सक्रिप्शन प्रदान किया जा रहा है, जिससे आप जो है अपनी तैयारी को बेहतर और कर सकें हैं। फिर जो है फतेह यूपीपीसीएस स्कॉलरशिप टेस्ट है, ये एवरी संडे को जो है टाइमिंग है इसका ग्यारह बजे आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिर गुरु नेतृत्व स्कॉलरशिप टेस्ट आपका यूपीपीएससी के लिए है ये, और यूपी ट्रिपल एस सी के लिए भी ये उत्तर प्रदेश के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा तैयार किया गया है। यदि आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो प्लस फीचर्स आपको इतने सारे जो है दिए जाएंगे। फिर है R O R O prelims दो हज़ार इक्कीस के लिए प्लस टेस्ट सीरीज देख सकते हैं शेड्यूल आप। फिर बैच कोर्सेज जो अवेलेबल हैं अभी Vijaypath GS paper three answer writing batch course दो हज़ार इक्कीस, ये आपका अट्ठारह जून से शुरू हो गया है। फिर लक्ष्य है यूपीपीएससी 2022, ये आपका एक साल का प्रीलिम्स और मेंस बैच कोर्स है जो कि तेईस जून से शुरू हो रहा है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। और इनमें से आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी पे जुड़ सकते हैं। यदि आप हमारा रेफरल कोड यूज करेंगे Exam Learner तो आपको जो है टेन परसेंट का इसका इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो सब्सक्रिप्शन लेते समय हमारा रेफरल कोड Exam Learner जरूर यूज कीजिएगा। उसके बाद सुपर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन है, ये आपका घर बैठे बीपीएससी और यूपीपीएससी की तैयारी एक साथ अनअकैडमी के साथ आप कर सकते हैं। और हमें जो है आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी दो हज़ार इक्कीस, जिसमें आपको जो है स्टडी मटेरियल जो है और बैच के बारे में जो है जानकारी सभी आपको मिलते रहेंगे। तो आप जो है यदि इनमें से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं अनअकैडमी के साथ तो आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए।